नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। प्रदेश की डॉक्टर मोहन यादव सरकार बाजार से पहली बार 2000 करोड़ रुपए का कर्ज लेने जा रही है। कर्ज की ये राशि मुख्यमंत्री लाडली बहन योजना समेत अन्य योजनाओं पर खर्च की जाएगी। यह कर्ज 26 दिसंबर को आरबीआई के माध्यम से लेने के लिए बीडिंग होगी और 27 दिसंबर को सरकार को ये पैसा मिलेगा। बता दें, मध्य प्रदेश पर बजट से ज़्यादा कर्ज पहले से है। एक माह के भीतर राज्य सरकार द्वारा लिए जाने वाले 2000 करोड़ रुपए का यह दूसरा कर्ज है। विधानसभा चुनाव परिणामों का ऐलान होने के पहले 28 नवंबर को 2000 करोड़ का कर्ज लिया गया था। इस साल जनवरी से अब तक 40,500 करोड़ रुपए का कर्ज लिया जा चुका है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने लाडली बहना योजना को लेकर कांग्रेस द्वारा की जाने वाली घेराबंदी के चलते साफ किया है कि योजना बंद नहीं होगी। इसका पैसा समय पर हितग्राहियों के खाते में भेजा जाएगा। इसके बाद वित्त ने विभाग ने बुधवार को 2000 करोड़ रुपए कर्ज लेने के लिए नोटिफिकेशन जारी किया। गुरुवार को सीएम डॉक्टर यादव ने राज्यपाल के अभिभाषण के दौरान दोहराया था कि सरकार कोई योजना बंद नहीं करेगी। सभी योजनाओं के लिए समय पर राशि भेजी जा रही है। वित्त विभाग के नोटिफिकेशन के मुताबिक रिजर्व बैंक के माध्यम से नई सरकार में पहला कर्ज लिया जाएगा। 2000 करोड़ रुपए का यह कर्ज 16 साल के लिए लिया जा रहा है, जिसकी अदायगी 26 दिसंबर दो तक करना है। विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस के चुनावी मुद्दा बनाए जाने के चलते राज्य सरकार को नवंबर महीने में शुरुआत में कर्ज नहीं लिया था, लेकिन काउंटिंग के पाँच दिन पहले 28 नवंबर को 2000 करोड़ का कर्ज सरकार को लेना पड़ा था। बताया जाता है कि अकेले 1600 करोड़ रुपए लाडली बहना योजना के अंतर्गत एक दशमलव तीन एक करोड़ बहनों के खाते में ट्रांसफर किए जाएंगे। तत्कालीन शिवराज सरकार ने इसके लिए 10 तारीख तय कर रखी थी। नई सरकार ने अभी इस तारीख में बदलाव नहीं किया है।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।